हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, आज मैं स्पेशल जैंट्स स्वेटर के लिए एक बहुत ही प्यारा सा डिज़ाइन लेकर आई हूँ। आज मैं आपको डिज़ाइन बनाना सिखाऊँगी कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन देखने में जितना सुंदर है उतना ही बनाने में बहुत आसान है। इस डिज़ाइन को न्यू बिगनर्स भी आसानी से बना सकती हैं। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए आपको टू के मल्टीपल फंदे लेकर एक फंदा एक्स्ट्रा लेना होगा, तो ये डिज़ाइन आपके प्रोजेक्ट पर इस तरह से एडजस्ट हो जाएगा। टू के मल्टीपल देखिए, आप इसमें टू फंदे गिन लीजिए, फिर से टू, फिर से टू, इस तरह से आप पेयर पेयर में फंदे गिनते जाइए और लास्ट में आपका एक फंदा होना चाहिए। ये डिज़ाइन सीधी साइड से शुरू होता है और सिर्फ दो सिलाइयों में कंप्लीट हो जाता है। बॉर्डर के बाद अगर किसी भी प्रोजेक्ट पर फंदे बढ़ाने हों तो आप इसमें उल्टी साइड से फंदे बढ़ा लीजिए, सीधी साइड से ये डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं कि ये डिज़ाइन कैसे बनाया गया है। तो फ्रेंड्स, जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। और यहाँ पर देखिए, मैंने ये वर्धमान की थोड़ी सी मोटे वाली ऊन ली है और इसमें मैंने नौ नंबर की ये सिलाई यूज की है। तो सिलाई आप अपनी ऊन के अनुसार यूज कीजिए। अगर ऊन इससे थोड़ी सी पतली हो तो दस नंबर की सिलाई ले लीजिए और सेम इतनी ही मोटी हो तो आप नौ नंबर की सिलाई इसमें यूज कीजिए। अगर तीन तार वाली ऊन हो तो उसमें भी आप नौ नंबर की सिलाई यूज कीजिए। तो जो डिज़ाइन की पहली सिलाई मैंने यहाँ से बनाई वही मैं आपको यहाँ से बता रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं पच्चीस फंदे, टू के मल्टीपल करके और उसमें एक फंदा एक्स्ट्रा। तो डिज़ाइन की पहली सिलाई है, ध्यान दीजिएगा कि कैसी बनेगी। पहला फंदा इसका स्टिच है, उतारिए या बनाइए ये आपकी अपनी मर्जी है। अब यहाँ से हमारा डिज़ाइन शुरू हो जाएगा। तो धागा पीछे करेंगे, देखिए एक और ये दो, इन दो फंदे के ऐसे बीच में से सिलाई डालेंगे। हमें किसी भी फंदे में सिलाई नहीं डालनी है, सिर्फ दोनों फंदे के बीच में जो जगह होती है उसमें सिलाई डालकर एक फंदा एक्स्ट्रा ऐसे बुन लेंगे। फंदा ना ज़्यादा टाइट होना चाहिए और ना ही ज़्यादा लूज होना चाहिए। फिर धागे को अपनी तरफ करेंगे, एक और ये दो, इन दो फंदे का एक फंदा उल्टा बना देंगे। तो हमारे दो से वापस दो ही फंदे हो गए हैं। अब ये जो दो फंदे का डिजाइन बनाया इसी को बार-बार रिपीट करेंगे। तो धागा पीछे ले जाएंगे, एक और ये दो, इन दो फंदे के बीच में से ऐसे सिलाई डालेंगे और इस तरह से एक फंदा एक्स्ट्रा बुन लेंगे। फिर धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और दो फंदे का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। फिर से डिजाइन को रिपीट करेंगे, धागा पीछे ले जाएंगे, एक और ये दो, इन दो फंदे के ऐसे बीच में सिलाई डालेंगे, इस फंदे को छोड़ के और इसके बीच में, और एक फंदा हम ऐसे एक्स्ट्रा बना लेंगे।
फंदा आपका ना ज़्यादा लूज हो और ना ही ज़्यादा टाइट हो। धागे को अपनी तरफ करेंगे और फिर दो फंदे का एक फंदा उल्टा बना देंगे। आपके जितने भी फंदे हों बार बार यही दो दो फंदे का डिजाइन आपने रिपीट करते जाना है। बहुत ही आसान ये डिजाइन है। जिस किसी को सिर्फ सीधा उल्टा बुनना आता होगा वो भी इस डिजाइन को आसानी से बना सकती हैं। बार बार हमें ऐसे ही करना है। दो फंदे में देखिए इस तरह से बीच में से एक को छोड़ देंगे और ऐसे बीच में सिलाई डालकर एक फंदा एक्स्ट्रा बनाएंगे, फिर धागे को अपनी तरफ ले आएंगे और दो फंदे का एक फंदा उल्टा बना देंगे। फिर से धागा पीछे करेंगे, दो फंदे के बीच में सिलाई डालेंगे और एक फंदा एक्स्ट्रा बुन देंगे। फिर धागा अपनी तरफ करके दो का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। ऐसे ही आप रिपीट करते जाइए। इसमें हमें सिर्फ यहाँ पर एक फंदा उल्टा बुनना है, लास्ट में हमारा तक ये डिजाइन ऐसा ही बनेगा। इसमें कुछ भी चेंज नहीं करना है। सिर्फ दो फंदे के बीच में सिलाई डाल के एक फंदा एक्स्ट्रा बुन लेना है, फिर धागा अपनी तरफ करके और दो फंदे का एक फंदा उल्टा बना देना है। देख लीजिए, फिर से धागा पीछे करेंगे, दो फंदे के बीच में सिलाई डालेंगे, एक फंदा एक्स्ट्रा बुन लेंगे, फिर धागा अपनी तरफ करके दो का एक फंदा उल्टा बना देंगे। लास्ट के दो फंदे हैं, इनको भी ऐसे ही बुनना है। दोनों फंदे के बीच में से सिलाई डाल के एक फंदा एक्स्ट्रा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ और दो फंदे का एक फंदा उल्टा बना देंगे। पहली सिलाई डिजाइन की कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। उल्टी साइड की सारी सिलाइयाँ इस डिजाइन की उल्टी ही बनेंगी। तो धागा अपनी तरफ कीजिए और इस पूरी सिलाई को उल्टा उल्टा बुनकर कंप्लीट कर दीजिए। तो उल्टा बुनते हुए मैं इस सिलाई को कंप्लीट कर देती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, उल्टी साइड की सिलाई को मैंने बना लिया है। अब ये जो दो सिलाइयाँ मैंने आपको बनाकर दिखाई हैं, सिर्फ यही दोनों सिलाइयाँ बार बार इसमें रिपीट करते जाना है। तो आपका इस तरह से बहुत ही शानदार सा ये डिज़ाइन बनता चला जाएगा और बहुत ही जल्दी जल्दी ये बन के आता है। इस डिज़ाइन में ऊन भी ज़्यादा नहीं लगती है। एक बार आपको मैं इसकी स्टार्टिंग बता देती हूँ ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। तो ये देखिए, पहला फंदा स्टिच है, उतारिए या बनाइए, धागे को पीछे करेंगे, एक और ये दो, इन दोनों फंदे के बीच में से ऐसे सिलाई डालेंगे और एक फंदा एक्स्ट्रा ऐसे बुन लेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे का एक फंदा उल्टा बना देंगे। फिर से धागा पीछे करेंगे, एक और ये दो, दो फंदे के बीच में से सिलाई डालकर एक फंदा सीधा बुनेंगे और फिर दो फंदे का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। तो ऐसे करने से जो हम एक फंदा एक्स्ट्रा बुन लेते हैं तो दो का एक करने से हमारे जो फंदे हैं वो बराबर बराबर हो जाते हैं। तो देख लीजिए, दो फंदे के बीच में से सिलाई डालेंगे और एक फंदा एक्स्ट्रा बुन लेंगे। फिर धागा भी अपनी तरफ ले आएंगे और दो फंदे का एक फंदा उल्टा बुन देंगे। बस इन्हीं दो दो फंदे के डिजाइन को बार बार रिपीट करते जाना है तो आपका डिजाइन ऐसे बनता चला जाएगा। तो अब इस पूरी सिलाई को मैं कंप्लीट कर लेती हूँ। एक बार फिर से देख लीजिए ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। दो फंदे के बीच में से सिलाई डाल लेंगे तो एक फंदा हम ऐसे सीधा एक्स्ट्रा बुन लेंगे। फिर धागा अपनी तरफ करेंगे और दो का एक फंदा उल्टा बना देंगे। तो ऐसे ही आप इस डिजाइन को बनाते जाइए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये इसकी नेक्स्ट बार की स्टार्टिंग हो गई है। उल्टी साइड की सिलाई को आप फिर से पूरा उल्टा उल्टा बना दीजिए। तो फ्रेंड्स, इन्हीं दो दो सिलाइयों को बार बार रिपीट करते जाइए और बहुत ही प्यारा सा आपका ये डिज़ाइन बनता चला जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आया हो, मेरा बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकें और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.